Hello everyone, welcome to Adda247 School. मैं राजेंद्र सांखला। बच्चों, इस सेशन में कक्षा 12 के पुस्तक वितान भाग 2 के अध्याय संख्या 3, जिनके लेखक का नाम है ओम थानवी। ओम थानवी जी द्वारा रचित एक रिपोर्ट और यात्रा वृत्तांत का मिला जुला रूप रचना है, जिसका नाम है अतीत में दबे पांव, जिसका हम पार्ट 2 अर्थात भाग 2 पढ़ने जा रहे हैं। तो बच्चों ध्यान से समझना, बहुत ही बड़ा चैप्टर होने का इसे दो पार्टों में विभाजित किया गया है। तो पहला पार्ट हमने पढ़ लिया, अब इस सेशन में हम सेकंड पार्ट पढ़ लेते हैं। तो बच्चों इस सेशन में हम अतीत के दबे पांव का सेकंड पार्ट पढ़ते हैं, भाग 2, जो क्या है, एक यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का मिला जुला रूप है। इससे पहले हमने जीवन परिचय पढ़ा ओम थानवी जी का और अतीत में दबे पांव यात्रा वृत्तांत का सारांश पढ़ा। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों अभ्यास प्रश्नों की चर्चा करेंगे, यानी इसके बाद जो नेक्स्ट सेशन पढ़ेंगे उसमें अभ्यास प्रश्नों को हल करेंगे। तो ये आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, इससे पार्ट फर्स्ट पढ़ा वो भी अच्छे समझ में आना चाहिए। तो आगे तो इसमें कोई दिक्कत हमें नहीं आएगी और आनी भी नहीं चाहिए। यह सब बच्चों हमें कहाँ पढ़ने को मिलेगा, हमारे पाठ्य पुस्तक है वितान भाग 2। बच्चों ध्यान रखना, कक्षा 12 पुस्तक का नाम वितान भाग 2, अध्याय संख्या 3, लेखक का नाम क्या है, ओम थानवी। और यह जो बौद्ध स्तूप दिख ही रहा है, आपने पार्ट फर्स्ट में पढ़ा था, जो 25 फुट चबूतरे के ऊपर बना हुआ है। इसके पीछे गढ़ बना हुआ है, आगे उच्च वर्ग की बस्ती बनी हुई है। अनुष्ठानिक हमने जलकुंड भी देख लिया, जो 40 फुट तो लंबा होता है, ठीक है, और 7 फुट गहरा होता है, ठीक है। उसमें भी एक उसके पास में दोहरी दहलीज वाला क्या है, एक दोहरी दहरी वाला क्या है, एक कुआं बना हुआ, वह भी अनुष्ठानिक का या पवित्र अंग माना जाता है, जिससे में जब जल कुंड से, अनुष्ठानिक कुंड से क्या जल समाप्त हो जाता है या साफ करने के लिए पानी बाहर निकाल लिया जाता है, तो उस कुएं से उसे भर दिया जाता था। एक बात और देखो कितनी अच्छी है, जो वर्तमान समय में भी आज ऐसी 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 हमें पानी की निकासी के लिए, जल प्रबंध के लिए ऐसी जो कच्ची कच्ची ईंटों से बनी हुई नालियाँ नहीं मिलेंगी हमें, उस समय बनी हुई थी और वो कच पक्की ईंटों से ही ढकी हुई भी थी। बच्चों आप लोगों से पूछ लिया जाए अतीत में दबे पाँव किसके द्वारा लिखित रचना है, तो ध्यान रखना किनके द्वारा बच्चों, अतीत में दबे पाँव। तो हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं, अतीत में दबे पाँव, जिनके रचयिता कौन है, ओम थानवी। तो बच्चों ध्यान से देखना। आगे हम पढ़ते हैं कि दिलचस्प संयोग है कि चंडीगढ़ में ठीक यही शैली 50 साल पहले काबूजिए में इस्तेमाल की गई। कौन सी शैली? ग्रिड शैली। याद है बारजीलिया, इस्लामाबाद, याद है क्या, चंडीगढ़, ठीक है। हाँ, तो चंडीगढ़ ठीक ऐसी ही शैली 50 साल पहले काबूजिए में इस्तेमाल की गई थी। वहां भी कोई घर मुख्य सड़क पर नहीं खुलता था। यानी कहने का तात्पर्य क्या है, जो सड़कें बनी हुई थी, मैंने बताया था किसी प्रत्येक घर की पीठ सड़क के सड़क थी उन्हें किसी भी घर का गेट नहीं खुलता था, मेन दरवाज़ा नहीं खुलता था, प्रत्येक घर की पीठ उस सड़क की तरफ थी। ठीक है, तो ऐसा ही कहाँ होता, चंडीगढ़ के ठीक पचास साल पहले काबोजिया में इस्तेमाल होती थी। वहाँ भी कोई भी सड़क, कोई भी मुख्य सड़क पर नहीं खुलता था, किसी भी घर का मुख्य जो गेट था वो किसी भी सड़क के सामने नहीं खुलती थी। आपको किसी के घर जाने के लिए मुख्य सड़क से पहले सेक्टर के भीतर दाखिल होना पड़ता था, फिर गली, फिर घर की गली में, फिर घर में। यानी कि आज भी ऐसा होता है कि सेक्टर में जाओ पहले तो, उसके बाद गली में जाओ, उसके बाद फिर कहाँ जाना पड़ेगा, हमें घर में जाना पड़ेगा। और आज भी ऐसा होता था और पहले भी ऐसा होता, देख लो आप लोग। क्या काबूजी ने यह सीख मोहनजोदड़ो से ली? कहते हैं कविता में से कविता निकलती, बात तो सही है, अच्छी अच्छी कहानियां पढ़ो और अच्छी कहानी लिख डालो, वही बात है, कविता में कविता निकलती, वही बात है। क्या पता काबूजी ने यह सीख कहाँ से ले ली, मोहनजोदड़ो से ले ली है, जिसे वर्तमान मोहनजोदड़ो कहा जाता है। देख लीजिएगा, बौद्ध ये मोहनजोदड़ो का एक कुआं, यानी जो कुआं था ना अनुष्ठानिक कुंड के पास में, ऐसा ही कुआं बना हुआ था। कलाओं की तरह वास्तुकला में भी कोई प्रेरणा चेतन अवचेतन ऐसे ही सफर करती होगी। ढकी हुई नालियां मुख्य सड़क के दोनों तरफ समांतर दिखाई देती हैं। यानी ढकी हुई नालियां मुख्य सड़क के दोनों तरफ दिखाई देती हैं, यानी कि ये सड़क है, मान लो यहाँ भी नाली है ये सर, और ऐसे भी नाली दोनों तरफ है, और दोनों तरफ फिर नालियों के इधर क्या है, मकान बने हुए हैं इस प्रकार से। ठीक है, बस्ती के भीतर इनका यही रूप है। हर घर में एक स्नान घर है। घरों के भीतर से पानी या मैल की नालियां बाहर होदी होदी तक आती हैं और फिर नालियों के जाल से जुड़ जाती हैं। यानी कि जो भी गंदा पानी था वो नालियों के बाहर होदी तक आता, फिर नालियों से जाल से जुड़ जाती थी वो। कहीं कहीं वे खुली हैं पर ज़्यादातर बंद हैं। स्वास्थ्य के प्रति मोहनजोदड़ो के बासिंदों के सरोकार का ये यह बेहतर उदाहरण है। बस्ती के भीतर छोटी सड़कें हैं और उनसे छोटी गलियां भी हैं, यानी कि बस्ती के भीतर छोटी छोटी सड़कें बनी हुई हैं और फिर अंदर छोटी गलियां भी बनी हुई हैं। कुआं दिख रहा है। छोटी सड़कें नौ से बारह फुट की चौड़ी हैं। छोटी भी सड़कें, अरे क्या बात है, देखो नौ से बारह फुट की छोटी छोटी सड़कें भी होती थी। इमारतों से पहले जो चीजें दूर से ध्यान खींचती वह कुओं का प्रबंध। ये कुएं भी पक्की पकी हुई एक ही आकार की ईंटों से बने, ये कुएं भी एक ही आकार की ईंटों से बने हुए हैं। इतिहासकार कहते हैं सिंधु घाटी सभ्यता संसार में पहली ज्ञात संस्कृति जो कुएं खोदकर भूजल तक पहुंची। यानी कि कहा जाता है कि मोहनजोदड़ो है पहली ज्ञात संस्कृति है जो भूजल तक कुएं खोदकर, यानी कुएं खोदकर भूजल तक पहुंची, वह ज्ञात संस्कृति मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता में। उनके मुताबिक केवल मोहनजोदड़ो में सात सौ के करीब कुएं हैं, यानी उनके मुताबिक मोहनजोदड़ो में कितने कुएं हैं, सात सौ कुएं प्राप्त हुए हैं।
नदी को एक कुंड स्नानघर और बेजोड़ पानी निकासी भी प्राप्त हुई है। क्या सिंधु घाटी सभ्यता को हम जल संस्कृति कह सकते हैं? बड़ी बस्ती में पुरातत्व शास्त्री काशीनाथ दीक्षित के नाम पर एक हल्का डीकेजी कहलाता है। बताएं, दो हल्के थे डीकेजी नाम से और यह बहुत प्रसिद्ध भी था काशीनाथ दीक्षित के नाम से। इसके घरों की दीवार ऊंची और मोटी थी डीकेजी के। मोटी दीवार का अर्थ यह लगाया जाता है कि उस पर दूसरी मंजिल भी रही होगी। मोटी दीवार होगी उस पर दूसरी मंजिल होगी, पतली दीवार होगी उस पर दूसरी मंजिल नहीं होगी। कुछ दीवारों में छेद हैं जो संकेत देते हैं कि दूसरी मंजिल उठाने के लिए शायद यह सहतीरों की जगह हो। सभी घरें, सभी घर ईंट के हैं, एक ही आकार की ईंटें हैं, एक अनुपात दो अनुपात चार। मैंने पहले ही बता दिया था ईंटों का आकार का अनुपात एक अनुपात दो अनुपात चार, एक का दुगना दो, दो का दुगना चार, ऐसे भी याद कर सकते हैं आप, भूल जाओ तो। एक का दुगना दो, दो का दुगना चार। सभी भट्टी में पकी हुई ईंटें थी। हड़प्पा से हटकर जहां पक्की और कच्ची ईंटों का मिला जुला निर्माण उजागर हुआ, यानी हड़प्पा से हटकर जहां पक्की और कच्ची दोनों का मिला जुला रूप हमें प्राप्त हुआ है। मोहनजोदड़ो में पत्थर का प्रयोग मामूली हुआ है। कहीं कहीं नालियां भी, नालियां ही अनगढ़ पत्थरों से ढकी दिखाई दी। यानी कहीं कहीं नालियां कहते हैं ना, नाली बनी हुई है और उसके ऊपर कोई पट्टी टूट गई, पट्टी ढक देता है, तो ऐसे अनगढ़ यानी कि जो अच्छे से गढ़े हुए पत्थर नहीं, अच्छे से बने हुए सही पत्थर नहीं है। इन घरों में दिलचस्प बात यह है कि सामने की दीवार में केवल प्रवेश द्वार बना है, कोई खिड़की नहीं है। यानी कि इन घरों में दिलचस्प बात तो यह है कि सामने की दीवार में केवल प्रवेश द्वार बना हुआ है, कोई खिड़की नहीं बनी हुई है। सामने की दीवार में क्या केवल प्रवेश द्वार है, कोई खिड़की नहीं है। खिड़कियां शायद ऊपर की दीवारों में रहती हों, यानी दूसरी मंजिल पर, यानी दूसरी मंजिल में ही खिड़कियां होती होंगी। बड़े घरों के भीतर आंगन के चारों तरफ बने कमरों की खिड़कियां जरूर हैं, यानी कि बड़े घरों के भीतर आंगन के चारों तरफ बने कमरों में खिड़कियां जरूर हैं। बड़े आंगन वाले घरों के बारे में समझा जाता है कि यहाँ वहाँ कुछ उद्यम होता होगा, यानी बड़े आंगन वाले घरों में समझा जाता है कि वहाँ कुछ उद्यम होता होगा, यानी कुछ खेल रंग या कुछ मतलब होता होगा, कुछ कुम्हारी का काम या कोई धातु कर्म। हालांकि सभी घर खंडर हैं और दिखाई देने वाली चीज़ें, चीज़ों से हम सिर्फ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लेखक कह रहा है कि ये जो उद्यम हो रहा है, कोई कार्य हो रहा है, नहीं हो रहा है, या कोई खेल खेला जाता था, हम केवल अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ सब खंडर बने हुए हैं फिलहाल। घर छोटे भी हैं और बड़े भी, लेकिन सब घर एक कतार में हैं। ज़्यादातर घरों का आकार तकरीबन तीस गुना तीस फुट का होगा, तीस गुना तीस फुट का, यानी तीस बाई तीस ज़्यादातर मकानों, बड़े और छोटे सब मकान हैं, लेकिन इतना अनुमान लगाया इतने ही बने हुए हैं। इससे कुछ दुगने और तिगुने आकार के भी हैं, इससे कुछ दुगने और तिगुने आकार यानी तीस बाई तीस से कोई दुगने भी हैं, यानी साठ बाई साठ हो गया है, और कोई तिगुनो यानी कि नब्बे गुना नब्बे, इस प्रकार से। इनकी वास्तुशैली कमोबेश एक सी प्रतीत होती है। व्यवस्थित और नियोजित शहर में शायद इसका भी कोई कायदा, कायदा नगरवासियों पर लागू हो।
इस एक घर को मुखिया का घर कहा जाता है। रे घर को किसका? मुखिया का घर कहा जाता है। इसमें दो आंगन करीब 20 कमरे हैं और घर का जो मुखिया का घर था उसमें दो आंगन थे और करीब 20 कमरे बने हुए थे। डी के बी सी हल्का आगे पूरब में, और डी के बी और सी हल्का जो बना हुआ है वो किसमें बना हुआ है? पूरब में बना हुआ है। दाडे वाले याजक नरेश की मूर्ति इसी तरफ के एक घर में से मिली थी, यानी कि दाडे वाले याजक नरेश की जो मूर्ति थी इसी तरफ के एक घर से प्राप्त हुई थी। डीकेजी की मुख्य सड़क पर दक्षिण की ओर बढ़े तो डेढ़ फरलांग की दूरी पर एच आर हल्का है, यानी कि डीकेजी की मुख्य सड़क पर जब दक्षिण की ओर को बढ़े तो डेढ़ फरलांग की दूरी पर एच आर हल्का है। किसके ऊपर? डीकेजी जो हल्के बने हुए हैं ना उसकी मुख्य सड़क को जैसे ही दक्षिण की ओर बढ़ते हैं तो डेढ़ फरलांग के पर जाएंगे तो एच आर हल्का प्राप्त होगा। सड़क उसे दो भागों में बांट देती है और सड़क एच आर हल्के को दो भागों में बांट देती है। ये हल्का हेरल्ड हरग्रीव्स के नाम पर है, जिन्होंने 1924-25 में राखलदास, राखलदास, राखाल नहीं भी, राखलदास बनर्जी के बाद खुदाई करवाई थी। यानी राखलदास बनर्जी तो 1922 में आए थे, फिर 1924-25 में कौन आए थे? हेरल्ड हरग्रीव्स, यानी कि इन्हीं के नाम से है ये H R, Harold Hargreaves, Hargreaves, Greaves, हर हेरल्ड हरग्रीव्स के नाम पर है, जो 1924-25 में राखलदास बनर्जी के पास यहाँ खुदाई करवाई थी जिन्होंने। यहीं पर एक बड़े घर में कुछ कंकाल मिले थे, जिन्हें लेकर कई तरह की कहानियां बनती रही हैं। एक घर में कंकाल मिले जिनमें कई तरह की कहानियां बना सकते हैं हम लोग। प्रसिद्ध नर्तकी शिल्प भी यहीं एक छोटे घर की खुदाई में निकला था, यानी कि एक प्रसिद्ध नर्तकी शिल्प की भी एक नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है। इसके बारे में पुरातत्वविद मार्टिमर व्हीलर ने कहा कि संसार में इसके जोड़ की दूसरी चीज शायद ही होगी। यानी कि मा-, मार्टिमर व्हीलर ने क्या कहा? मार्टिमर व्हीलर ने कहा कि इसकी जैसी मूर्ति कहीं और संसार में मिल ही नहीं सकती, यह अद्वितीय है। यह मूर्ति अब दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में, और यह जो नर्तकी की मूर्ति है यह दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में स्थित है। यहीं पर एक बड़ा घर है जिसे उपासना केंद्र समझा जाता है, और यहीं पर एक क्या है, बड़ा घर है जिसे उपासना केंद्र भी समझा जाता है। इसमें सामने, इसमें आमने सामने की दो चौड़ी सीढ़ियां ऊपर की ध्वस्त मंजिल की तरफ जाती हैं, यानी कि इसमें आमने सामने की दो चौड़ी सीढ़ियां ऊपर की ध्वस्त मंजिल की तरफ जाती हैं। पश्चिम में गढ़ी की, पश्चिम में गढ़ी के ठीक पीछे माधो स्वरूप वत्स के नाम पर वी एस हिस्सा है, यानी कि सभी के नाम पर यहाँ पर हल्का बने हुए हैं। माधो स्वरूप वत्स के पर वी एस हिस्सा भी बना हुआ है, जैसे एच आर हल्का, डी के जी हल्का, ऐसे वी एस हिस्सा भी बना हुआ है माधो स्वरूप वत्स के नाम पर। यहाँ पर रंगरेज का कारखाना भी लोगों को चाव से देखते हैं। यहाँ, यहाँ वह रंगरेज का कारखाना भी लोग चाव से, यानी कि बहुत ही इच्छा अनुसार देखते हैं।
जहाँ जमीन में ईंटों के गोल गड्ढे उभरे हुए हैं, यानी कि चाव से मतलब है ना, चाव से किसी चीज़ को खाना पसंद है कोई चीज़ तो उसे सब खाते हैं, तो सभी लोग चाव से उसे देखते भी हैं। अनुमान है कि इनमें रंगाई के बड़े बर्तन रखे जाते हैं। अनुमान है कि इनमें रंगाई के बड़े बर्तन रखे जाते थे। दो कतारों में सोलह छतों, दो कतारों में सोलह छोटे एक मंजिला मकान है। एक कतार मुख्य सड़क पर, दूसरी पीछे की छोटी सड़क की तरफ है, यानी कि दोनों कतारों में सोलह छोटे एक मंजिला मकान है। एक कतार मुख्य सड़क पर है, दूसरी पीछे की छोटी सड़क की तरफ है। सब में दो दो कमरे हैं। स्नान घर यहाँ भी सब घरों में, यानी सब में दो दो कमरे हैं प्रत्येक घर में, और स्नान घर भी सभी घरों में प्राप्त होगा। आज वर्तमान में तो सरकार ने मुहिम चलाई है। बाहर बस्ती में कुएं सामूहिक प्रयोग के लिए, और बाहर बस्ती में जो कुएं हैं वो सामूहिक प्रयोग के लिए आप पानी यहाँ से भर सकते हैं। ये कर्मचारी या कामगारों के घर रहे होंगे, ये कर्मचारी और कामगारों घर रहे हो सकते हैं, ऐसा कह रहे हैं लेखक। मोहनजोदड़ो में कुओं को छोड़कर लगता है जैसे सब कुछ चौकोर या आयताकार हो। कुओं को छोड़कर सब कैसे लग रहे हैं, क्या तो चौकोर लग रहे हैं या आयताकार लग रहे हैं। नगर की योजना, बस्तियां, घर, कुंड, बड़ी इमारतें, ठप्पेदार मोहरें, चौपड़ का खेल, गोटियां तोड़ने के बाट आदि सब कुछ, यानी कि कहने का तात्पर्य वर्तमान समय जो चीजें प्राप्त होती हैं वह सब वहां प्राप्त हुई हैं। छोटे घरों में छोटे कमरे समझ में आते हैं, छोटे घरों में छोटे कमरे समझ में आते हैं, पर बड़े कमरों में छोटे कमरे देखकर अचरज होता है। यानी छोटे घरों में छोटे कमरे देखकर समझ में आ गया, लेकिन बड़े घरों में छोटे कमरे देखकर हमें आश्चर्य होता है, अचरज होता है। इसका एक अर्थ तो यह लगाया गया है कि शहर की आबादी काफ़ी रही होगी। दूसरी तरफ यह विचार सामने आया कि बड़े घरों में निचली भूतल मंजिल में नौकर चाकर रहते होंगे। बात तो सही है भाई, नौकरों के लिए भी। या आज कहते हैं ना कि आज जहाँ भी मकान किराए के लिए होते हैं वहाँ पर सभी जगह छोटे-छोटे बना दिए जाते हैं, नौकरों के लिए बना दिया गया होगा। ये दूसरा अनुमान ये है। ऐसा अमेरिकी नृतत्व शास्त्री ग्रेगरी पोसेल का मानना है, यानी ग्रेगरी पोसेल का मानना है कि ये सब छोटे-छोटे कमरे, बड़े-बड़े मकान, छोटे-छोटे कमरे हुए जो नौकरों के लिए होंगे, ऐसा मानना कि इनका है, ग्रेगरी पोसेल का मानना है। बड़े घरों के आंगन में चौड़ी सीढ़ियां हैं। कुछ घरों में ऊपर की मंजिल के निशान हैं पर सीढ़ियां नहीं है, और ना कुछ घरों में ऊपर की मंजिल के निशान तो है पर सीढ़ियां उसमें बिल्कुल भी नहीं है। शायद यहाँ लकड़ी की सीढ़ियां रही होंगी जो कालांतर में नष्ट हो गई। शायद हो सकता है कि लकड़ी की सीढ़ियां हों जो वर्तमान समय में ये नष्ट हो गई हों। संभव है ऊपर की मंजिल में ज़्यादा खिड़कियां, झरोखे और साज सज्जा रही होगी। हो सकता है कि पहली मंजिल में सामने की दीवार में तो केवल क्या था, मेन गेट होता था, ऊपर की दीवार पर कुछ ज़्यादा ही खिड़कियां रही होंगी साज सज्जा के लिए। लकड़ी का इस्तेमाल बहुत संभव है पूरे घर में होता हो। कुछ घरों में बाहर की तरफ सीढ़ियों के संकेत हैं।
जहाँ शायद ऊपर और नीचे अलग अलग परिवार रहते होंगे। यानी कि कुछ घरों में बाहर की तरफ सीढ़ियों के संकेत है, तो ऐसा हो सकता है आज वर्तमान समय में कहते हैं ना ये मकान है बाहर की तरफ सीढ़ी बन रही है तो भी कोई दूसरा परिवार रहता होगा। छोटे छोटे घरों की बस्ती में छोटी सकड़ी सीढ़ियाँ हैं, उनके पायदान भी ऊंचे हैं। ऐसी जगह की तंगी की वजह से होता होगा। इन बात तो सही, जब मकान में जगह नहीं होगी तो, तो कहते हैं ना सकड़ी सकड़ी सीढ़ियाँ बना देते हैं, जैसे तैसे चढ़ जाएंगे भी, जब जगह नहीं है तो। गौर किया कि मोहनजोदड़ो की किसी घर में खिड़कियाँ, खिड़कियों दरवाजों पर छज्जों का चिन्ह नहीं है, किसी भी मकानों में छज्जों का निशान नहीं है। गर्म इलाकों के घरों में छाया के लिए यह आम प्रावधान होता है। क्या उस वक्त यहाँ इतनी कड़ी धूप नहीं पड़ती होंगी? मुझे मोहनजोदड़ो की जानी मानी मोहरों के पशु याद हो आए। शेर, हाथी, गेंडा इस मरुभूमि में हो नहीं सकते। यानी शेर, हाथी, गेंडा तो इस भूमि में नहीं हो सकते। क्या उस वक्त यहाँ जंगल भी थे? यह तथ्य स्थापित हो चुका है कि यहाँ अच्छी खेती होती थी और यह तथ्य तो स्थापित हो चुका है कि यहाँ रबी की फसल होती है और साथ में खरबूजे, अंगूर भी, खरबूजे भी लगाए जाते हैं। लेकिन यह नहीं पता कि उस वक्त ये हाथी, गेंडा और शेर प्राप्त होंगे या जंगल भी होंगे, लेकिन यह तो अनुमान लगाया जा चुका है खेती होती है यहाँ पर। पुरातत्वी सारीन शिरीन रत्नागर का मानना है, यानी कि पुरातत्वी शिरीन रत्नागर का मानना है कि सिंधु वासी कुओं से सिंचाई कर लेते थे। यानी कि शिरीन मानता था कि यहाँ जो खेती होती थी वो कुओं से सिंचाई होती थी उस खेती की। दूसरे मोहनजोदड़ो की किसी खुदाई में नहर होने के प्रमाण नहीं मिले, यानी बारिश उस काल में काफ़ी होती होगी। क्या बारिश घटने और कुओं के अत्यधिक इस्तेमाल से भूतल जल भी पहुंच से दूर चला गया? क्या पानी के अभाव में यह इलाका उजड़ा? उसके साथ सिंधु घाटी की समृद्ध सभ्यता भी। मोहनजोदड़ो में उस रोज हवा बहुत तेज बह रही थी। कहने का तात्पर्य क्या है लेखक का? लेखक कह रहा है कि शिरीन कहता है कि यहाँ लोग कुओं से सिंचाई करते थे, लेकिन यहाँ और कोई प्रबंध नहीं मिला। इसका मतलब यहाँ बारिश बहुत अत्यधिक होती थी। अब सिंचाई ज़्यादा करेंगे तो पानी का भूजल नीचे चला जाएगा, क्या ऐसा हो सकता है? ऐसा अनुमान किया जा सकता है। किसी बस्ती के टूटे फूटे घर में दरवाजे या खिड़की के सामने से हम गुजरते तो शाई शाई की ध्वनि में हवा की लय साफ पकड़ में आती है। उस दिन जिस दिन लेकर घूमने गया उस दिन बहुत तेज हवा चल रही थी, शाई शाई। वैसे ही जैसे सड़क पर किसी वाहन से गुजरते हुए किनारे की पटड़ी के अंतरालों में रह रहकर हवा के लयबद्ध थपेड़े सुनाई पड़ते हैं। हवा चलती है तो बहुत तेज ऐसा लगता है ना। तो सुने घरों में हवा की लय ज़्यादा गूंजती है और सुने घरों में हवा की लय तो गूंजती है, आवाज़ गूंजती है तो हवा तो गूंजेगी।
इतनी कि कोनों का अंधियारा भी सुनाई दे, यानी कोनों में कोने होते हैं, जैसे दीवार के, जैसे ये मकान है तो ये कोना हो गया, ये कोना हो गया, तो यहाँ पर आवाज़ भी ज़्यादा सुनाई देती है। यहाँ एक घर से दूसरे घर में जाने के लिए आपको किसी घर से वापस बाहर नहीं आना पड़ता है, यानी कि एक घर में दूसरे घर में जाने के लिए आप किसी घर से वापस नहीं आता, उसी घर से दूसरे घर में जा सकते हैं। आखिर सब खंडर है, सब कुछ खुला है, अब कोई घर जुदा नहीं है। एक घर से दूसरे घर में खुलता है, ती, दूसरा तीसरे में, यानी एक घर दूसरे में, दूसरा तीसरे, तीसरे चौथे में, ऐसे खुलते हुए चले जाते हैं। जैसे पूरी बस्ती एक बड़ा घर हो, लेकिन घर एक नक्शा ही नहीं होता, हर घर का एक संस्कार में आकार होता है, भले ही वह पाँच हजार साल पुराना घर क्यों न हो। कहने का तात्पर्य क्या है कि सब कुछ खंडर बना हुआ है, सब कुछ टूटा फूटा हो रहा है, तो एक घर दूसरे दूसरे तीसरे में जा सकते हैं। संस्कार में तो होता है, लेकिन पाँच हजार साल पुराना घर क्यों न हो ऐसा। इसमें कमोबेश हर कोई पाँव आहिस्ता पाँव आहिस्ता उठाते हुए एक घर से दूसरे घर में बेहद धीमी गति से दाखिल होता है। धीरे धीरे एक घर से दूसरे घर में जा सकते हैं। मानो मन में अतीत को निहारने की जिज्ञासा ही न हो। किसी अजनबी घर में अनाधिकार चहल पह अनधिकार चहल पह कदमी का अपराध बोध भी हो। यानी कि आप किसी घर में बिना अधिकारों के, आपका अधिकार नहीं है उस घर, फिर भी आप उसमें चहल कदमी करो तो अच्छा नहीं है, तो ऐसा महसूस लेखक को हो रहा है कि आप अपराध कर रहे हो। जैसे किसी पराये घर में पिछवाड़े से चोरी छुपे घुस आए, सब जानते हैं यहाँ अब कोई बसने नहीं आएगा। यानी कि ऐसा लगता है ना कि कोई चोर आ जाता है चोरी चुपके से, तो लेखक को लग रहा है कि ऐसा कहीं होने वाला है कि कोई अपराधी घुस आए, लेकिन यहाँ कोई रहता नहीं है तो कौन चोर आएगा। लेकिन यह मोहनजोदड़ो के पुरातात्विक अभियान की ही खूबी थी कि मिट्टी में इंच दर इंच कंगी कर इस कदर शहर, उसकी गलियों और घरों को ढूंढा और सहेजा सहेजा गया कि यह एहसास हर वक्त आपके साथ रहता है, कल कोई यहाँ बसता था। जरूर यह आपकी सभ्यता परंपरा है, मगर यह घर आपका नहीं है। अनचाहे मुझे मोहन मोहनजोदड़ो की गलियों या घरों में राजस्थान का ख्याल न आए, ऐसा नहीं हो सका। यानी किसी भी घर में जाएंगे तो ऐसा नहीं हो सकता कि राजस्थान तुम्हें याद नहीं है, राजस्थान का ख्याल नहीं है, बस केवल रेत रेत के टीले नहीं है बस, और सब कुछ वैसा ही वैसा है जैसा राजस्थान में। महज इसलिए नहीं कि पश्चिम राजस्थान और सिंध गुजरात की दृश्यावली एक सी है, यानी कह सकते हैं कि सिंध गुजरात की और पश्चिम राजस्थान की एक जैसी दृश्यावली है। कई चीज़ें हैं जो मुझे यहाँ से वहाँ जोड़ जाती हैं और कई चीज़ें यहाँ यहाँ से वहाँ मुझे जोड़ जाती हैं, जैसे हजारों साल पुराने यहाँ के खेत, बाजरे और ज्वार की खेती, मोहनजोदड़ो के घरों में टहलते हुए मुझे कुलधरा की याद आ गई, यानी कुलधरा मेरे परिवार की मुझे याद आ गई। यह जैसलमेर के मुहाने पर पीले पत्थर के घरों वाला एक खूबसूरत गांव है, यानी जैसलमेर में जो पीला पत्थर पाया जाता है ना, वैसे ही एक खूबसूरत गांव मुझे दिखाई दिया। उस खूबसूरती में हरदम एक नमी व्याप्त है। गांव की, गांव में घर है पर लोग नहीं है, गांव में घर तो है पर लोग नहीं हैं। कोई डेढ़ दो साल पहले राजा से तकरार पर स्वाभिमानी गांव का हर बाशिंदों रातों रात अपना घर छोड़ के चले। यानी ऐसा लगता है कि डेढ़ सौ साल पहले किसी राजा से तकरार हो गई और सभी लोग अपने स्वाभिमान के लिए रातों रात घर खाली कर गए। दरवाजे असबाब पीछे लोग उठा ले गए हैं। अब घर खंडर हो गए पर ढहे नहीं। घरों की दीवारें, प्रवेश और खिड़कियां ऐसी हैं जैसे कल की बात हो। यानी कि ऐसा लगता है कि अभी अभी डेढ़ साल, डेढ़ सौ साल पहले ही यहाँ रहते थे, फिर किसी राजा से तकरार हो गई तो सभी अपने स्वाभिमान को बचाने के लिए यहाँ से निकल गए। घर ऐसे बने हुए, प्रवेश खिड़कियाँ ऐसी लगती हैं जैसे कल की ही बात हो। लोग निकल गए, वक्त वहीं रह गया। लोग निकल गए और वक्त वहीं रह गया। खंडरों ने उसे थाम लिया, जैसे सुबह लोग घरों से निकले हों, शायद शाम को ढले लौट आने वाले हैं। सुबह व्यक्ति काम पर निकलता है, शाम को आ जाता है ना, इस प्रकार ऐसा लेखक को महसूस हो रहा है। देख लीजिए, एक हार सा महसूस हो रहा है। राजस्थान ही नहीं, गुजरात, पंजाब, हरियाणा में कुएं, कुंड, गली कूचे, कच्ची पक्की ईंटों के कई घर भी आज वैसे मिलते हैं जैसे हजारों साल पहले हुए हों। यानी कहने का तात्पर्य राजस्थान में ही नहीं, गुजरात में भी, पंजाब में भी, हरियाणा में भी ऐसे कई कुएं, कुंड, गली कूचे, कच्ची पक्की ईंटों से बने घर आज वैसे मिलते हैं जैसे हजारों साल पहले हुए थे, होते हुए होंगे। जॉन मार्शल ने मोहनजोदड़ो पर तीन खंडों का एक विशद प्रबंध छपवाया था। यानी जॉन मार्शल जी ने तीन खंडों का एक विशाल यानी बहुत बड़ा प्रबंध छपवाया था। उसमें खुदाई में मिली ठोस पहियों वाली मिट्टी की गाड़ी के चित्र के साथ सिंध में पिछली सदी में बढ़ती जा रही ठीक उसी तरह की बैलगाड़ी का भी एक चित्र प्रकाशित है। तस्वीर से उन्होंने एक सतत परंपरा का इजहार किया। हालांकि कमानी या आरे वाले पहिए का आविष्कार बहुत पहले हो चुका था जब मैं छोटा था। यानी आरे वाले पहिए का तो आविष्कार पहले, यानी कि कमानी या आरे वाले पहिए का आविष्कार पहले हो चुका था, जब मैं छोटा तभी हो चुका था। हमारे गांव में लकड़ी वाले ठोस पहिए भी बैलगाड़ी में जुड़ते थे। यानी मेरे समय में आरे और कमानी के तो पहिए चलते ही थे और लकड़ी के भी ठोस पहिए चलते थे। दुल्हन पहली दफ़ा इसी बैलगाड़ी में ससुराल जाती और इसी बैलगाड़ी में दुल्हन जब ससुराल जाती तो पहली बार इसी गाड़ी में जाते थे। बाद में हमारे यहाँ भी बैलगाड़ी में आरे वाले पहिए जुड़ने लगे। अब तो उसमें जीप के उतारू पहिए लगते हैं। यानी कि बैलगाड़ी में आरे वाले पहिए जुड़ने लगे, अब तो जीप के उतारू जो पहिए हैं, जीप में जो लगते हैं पैर, पहिए, अब वो जब वो ख़राब हो जाते हैं तो अब आज वो यूज कर लेते हैं। अब वर्तमान में तो हवाई जहाज़ के भी लग गए। हवाई जहाज़ के उतारू पहिए बाजार में आने के बाद ऊँट गाड़े गाड़ी नहीं, ऊँट गाड़े का भी आविष्कार हो गया। रेगिस्तान के जहाज से हवा के जहाज का यह ऐतिहासिक गठजोड़ है। हालाँकि कहना मुश्किल है कि दुल्हन की सवारी के रूप में बैलगाड़ी या ऊँट गाड़े का अब वहाँ कभी इस्तेमाल होता होगा। हमारे मेजबान ने ध्यान दिलवा दिलाया कि मोहनजोदड़ो का अजायब घर देखना अभी बाकी है, यानी मोहनजोदड़ो का अजायब घर देखना तो अभी बाकी है। खंडरों से निकल हम उस साबुत इमारत में आ गए, लेकिन प्रदर्शित सामान आपको खंडरों से निकल आने का एहसास होने नहीं देता। अजायबघर छोटा ही है, जैसे किसी कस्बाई स्कूल की इमारत हो। सामान भी ज़्यादा नहीं है। अहम चीज़ें कराची, लाहौर, दिल्ली और लंदन में है, यानी कि जो महत्वपूर्ण चीज़ें वो तो कराची, लाहौर, दिल्ली और लंदन में है। और यहाँ बस छोटा सा स्कूल जैसा कस्बाई स्कूल होता है ना, कस्बे का कोई स्कूल होता है, ऐसा छोटा सा अजायबघर है जिसमें कोई महत्वपूर्ण सामान भी नहीं है। महत्वपूर्ण तो सामान कराची, लाहौर, दिल्ली और लंदन में है। यूँ अकेले मोहनजोदड़ो खुदाई में निकली पंजीकृत चीज़ों की संख्या पचास हज़ार से ज़्यादा है, यानी कि खुदाई में जितनी भी <coughs> पंजीकृत चीज़ों की संख्या निकली वो पचास हज़ार से ज़्यादा निकली है। मगर जो मुट्ठी भर चीज़ें यहाँ प्रदर्शित हैं, पहुँची हुई सिंधु सभ्यता की झलक देखने को काफ़ी है। काला पड़ गया गेहूँ, तांबे और कांसे के बर्तन, मोहरें, वाद, चाक से बने विशाल मृदभांड, उन पर काले भूरे चित्र, चौपड़ की गोटियाँ, दिए, मापतोल पत्थर, तांबे का आईना, मिट्टी की बैलगाड़ी और दूसरे खिलौने, दो पाटन वाले चक्की, कंघी, मिट्टी के कंगन, रंग बिरंगे पत्थरों के मनकों वाले हार, पत्थरों के ये सामान मिले हैं, लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा मिले हैं। अब ये ये देख ही रहे हो, ये लेखक कह रहा है कि आ, पहले जो कमाने आरे के थे वो तो मेरे सामने आविष्कार हो गया था, फिर लकड़ी के बन गए, फिर जीप के पहिए लगने लगे, अब तो ऊँट गाड़े यानी कि हवाई जहाज़ वाले पहिए भी, उतारू पहिए भी लगने लग गए। अजायबघर में तैनात अली नवाज बताता है, यानी कि अजायबघर में तैनात तो अली नवाज है, वह बताता है कुछ सोने के गहने भी यहाँ हुआ करते थे जो अब चोरी हो गए। नवाज अली ने बताया, अली नवाज ने बताया, वहाँ अजायबघर में जो सिक्योरिटी गार्ड थे उसने बताया कि यहाँ पहले सोने के गहने भी थे जो अब फिलहाल चोरी हो गए हैं। एक खास बात यहाँ कोई भी महसूस करे, ये एक खास बात यहाँ कोई भी महसूस करेगा। अजायबघर में प्रदर्शित चीज़ों में औजार तो हैं पर हथियार कोई नहीं है। मोहनजोदड़ो क्या हड़प्पा से लेकर हरियाणा तक समूची सिंधु सभ्यता में हथियार उस तरह कहीं नहीं मिले जैसे किसी राजतंत्र में होते हैं।
इस बात को लेकर विद्वान सिंधु सभ्यता में शासन, सामाजिक प्रबंध के तौर तरीकों को समझने की कोशिश कर रहे हैं। वहाँ अनुशासन जरूर था, पर ताकत के बल पर नहीं। वे मानते हैं कोई सैन्य सत्ता शायद यहाँ न रही हो, मगर कोई अनुशासन जरूर था जो नगर योजना, वास्तुशिल्प, मुहर ठप्पों, पानी या साफ सफाई जैसे सामाजिक व्यवस्थाओं आदि में एक रूपता तक का कायम रखे हुए था। दूसरी बात यह है क्या जो सांस्कृतिक धरातल पर सिंधु घाटी सभ्यता को दूसरी सभ्यताओं से अलग ला खड़ा करती है, वह है प्रभुत्व या दिखावे के तेवर का नदारद होना। यानी कि सभी में होता है ये सब चीज़ें, प्रभुत्व है खुद का और आ, जो तेवर होता है वो सभी में ऐसा होता है। दूसरी जगहों पर राजतंत्र या धर्मतंत्र धर्मतंत्र की ताकत का प्रदर्शन करने वाले महल, उपासना स्थल, मूर्तियां, पिरामिड आदि मिलते हैं। यानी कि आपको याद करना है बच्चों, जब अभ्यास प्रश्न है जब भी बहुत ज़्यादा काम में आने वाला, ध्यान रखना। हड़प्पा संस्कृति में भव्य न भव्य राजप्रसाद मिले हैं न मंदिर, यानी हड़प्पा संस्कृति में न तो बड़े बड़े मंदिर मिले न ही बड़े बड़े महल मिले, राजप्रसाद जिसे महल कहा जाता है। न राजाओं महंतों की समाधियाँ, यहाँ के मूर्ति शिल्प छोटे हैं और औजार भी छोटे हैं। मोहनजोदड़ो के नरेश की सिर पर जो मुकुट है शायद उसे छोटे सिरपंच की कल्पना भी नहीं किया, यानी कि मोहनजोदड़ो के नरेश के सिर पर जो मुकुट है शायद उससे छोटे सिरपंच की कल्पना भी नहीं की जा सकती। और तो और उन लोगों की नावें बनावट में मिस्र की नावों जैसी होते हुए भी आकार में छोटी रही, यानी कि यानी कि वहाँ की जो नावों की बनावट तो मिस्र की नावों से होते जैसी होते हुए भी आकार में वो क्या थी, छोटी थी। आज के मुहावरों में कह सकते हैं वह लो प्रोफाइल सभ्यता थी, लघुता में भी महत्ता अनुभव करने वाली संस्कृति, लो प्रोफाइल सभ्यता। देख लो ये नर्तक की मूर्ति है जो नृत्य मुद्रा में लड़की की, यानी जो 2500 वर्ष पूर्व की मूर्ति नजर आती है। मोहनजोदड़ो सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर ही नहीं था, उसे साधनों और व्यवस्थाओं को देखते हुए उसे समृद्ध भी माना गया है, समृद्ध भी माना गया। फिर भी इसकी संपन्नता की बात कम हुई है तो शायद इसलिए कि उसमें भव्यता का आडंबर बिल्कुल भी नहीं है, यानी सौंदर्यता ही है, आडंबर बिल्कुल नहीं है, केवल भव्यता है। दूसरी वजह यह भी है कि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा पिछली सदी में ही उद्घाटित हो सके हैं। उसकी अनबूझ लिपि अभी भी सारे रहस्य अपने में छिपाए, यानी कि अनबूझ लिपि जिस लिपि को आज तक किसी ने नहीं पढ़ा हो, नहीं जाना हो। सिंधु घाटी के लोगों में कला या सुरुचि का महत्व ज़्यादा है। वास्तुकला या नगर नियोजन ही नहीं, धातु और पत्थर की मूर्तियां, मृदभांड, उन पर चित्रित मनुष्य, वनस्पति और पशु पक्षियों की छवियां, सुनिर्मित मोहरें, उन पर बारीकी से उत्कीर्ण आकृतियां, खिलौने, केश विन्यास, आभूषण और सबसे ऊपर सुगढ़ अक्षरों का लिपि रूप सिंधु सभ्यता को तकनीक सिद्ध से ज़्यादा कला सिद्ध जाहिर करता है। यानी यह सब उनकी मोहरों, यानी कि उनकी जो नगर नियोजन में वो सब दिखाई हमें देता है।
एक पुरातत्ववेत्ता के मुताबिक सिंधु सभ्यता की खूबी उसका सौंदर्य बोध है, जो राज पोषित धर्म पोषित न होकर समाज पोषित नृत्य, नृत्य मुद्रा में था। कहने का तात्पर्य क्या है कि न तो यह सभ्यता राजपोषित थी, न धर्म पोषित, यह तो केवल क्या से समाज पोषित। शायद इसलिए आकार की भव्यता की जगह लड़की उसमें कला की भव्यता दिखाई देती है। 2500 वर्ष पूर्व अजायब घर में रखी चीजों में कुछ सुइयां भी हैं। खुदाई में तांबे और कांसे की तो बहुत सारी सुइयां मिली थी। काशीनाथ दीक्षित को सोने की तीन सुइयां मिली, जिनमें से एक दो इंच लंबी थी। यानी काशीनाथ दीक्षित को जो डी के जी हल्के बने हुए थे उनके नाम से, तो काशीनाथ दीक्षित की जो सोने की को सोने की तीन सुइयां मिली जो एक दो इंच क्या थी वो लंबी थी। समझा गया है कि यह बारीक कशीदेकारी में काम आती होंगी। याद करें, नर्तकी के अलावा नर्तकी के अलावा मोहनजोदड़ो के नाम से प्रसिद्ध जो दाढ़ी वाले नरेश की मूर्ति है, उसके बदन पर आकर्षक गुलकारी वाला दुसाला भी पहना हुआ, यानी गुलकारी वाला कशीदेकारी जिस पर कपड़े पर एक चित्र अंकित करने की कलाकारी है। आज छापे वाले कपड़ा अजरक सिंध की खास खास पहचान बन गया है, पर कपड़ों पर छपाई का आविष्कार बहुत बाद का है। खुदाई में सुइयों के अलावा हाथी दांत और तांबे के सुए भी मिले हैं, यानी हाथी दांत और तांबे के सुए भी प्राप्त हुए हैं। जानकार मानते हैं कि इनमें शायद दरियां बुनी, यानी इनसे शायद क्या बनी जाती, दरियां बुनी जाती थी। हालांकि दरी का कोई नमूना या साक्ष्य हासिल फिर भी नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी मानते हैं वह शायद कभी हासिल न हो, क्योंकि मोहनजोदड़ो में अब खुदाई बंद कर दी गई है। एक बटा तीन हिस्सा ही खोदा गया है। सिंधु के पानी के रिसाव से क्षार और दलदल की समस्या पैदा हो गई। मौजूदा खंडहरों को बचाकर रखना ही अब अपने आप में बड़ी चुनौती है। ठीक है, अब ये होता है आपका अतीत में दबे पाँव, जो आपका यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का मिला जुला रूप था। कहने का तात्पर्य क्या है यहाँ कि हमें मोहनजोदड़ो के बारे में एक नगरीय योजना, एक शहर था, किस प्रकार से बसा हुआ था, यानी जो भी चीज़ें प्राप्त हुई, जो भी फसलें होती थी वो आज वर्तमान समय में भी होती हैं, और जो चीज़ें यहाँ पचास हज़ार से ज़्यादा जो वस्तुएं साक्ष्य प्राप्त हुई हैं वो आज भी हमें यहाँ प्राप्त हुए हैं। और यह कोई राजपोषित धर्म पोषित नहीं होते समाज, यानी कि आज आज जो समाज फैला हुआ ताकत के बल पर है, लेकिन वहाँ फिर भी अनुशासन के बल पर फैला हुआ समाज था या नगरीय योजना थी। तो बच्चों ये था आपके अतीत में दबे पाँव, जो आपका पाठ मूल पाठ था वो हमने पढ़ लिया, जो यात्रा वृत्तांत और रिपोर्ट का मिला जुला रूप है। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छा समझ में आ गया। तो आ गया होगा, आ गया होगा तो नेक्स्ट वीडियो हम लोग अभ्यास प्रश्नों की चर्चा करने वाले हैं, वो आपको समझ में आना चाहिए। अब आप लोग ही मुझे उसका दिमाग में, जैसे मैं प्रश्न हाजिर करूँगा तो आपको दिमाग में उसका आंसर ले लेना है। ओके बच्चों, अभी के लिए धन्यवाद, थैंक यू.